Hello students, welcome back to my channel smart study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 35 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 19 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet chapter 7 urban administration. Cities are usually quite large, so municipal corporation has to make a lot of decision as well as do a lot of work to keep the city clean. तो देखो क्या कहा जा रहा है कि सिटी जो है एज वेल क्या होती है, बहुत लार्ज होती है। अगर हम बात करते हैं तो देखो यहाँ पे अगर हम समझते हैं तो सिटी क्या होती है, बहुत लार्ज होती है। तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के लिए उसको क्लीन रखना या उसको उसके लिए सारा काम करना क्या हो जाता है, बहुत मुश्किल हो जाता है ये डिसीजन लेना कि किस तरह कहाँ के एरिया में क्या ठीक करवाया जाए, क्या उसको सही करवाया जाए, तो ये उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। The city is divide into different ward. अब क्या किया जाता है, जैसे कि ये सिटी है तो पूरे पे ध्यान रखना म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के लिए मुश्किल हो जाता है। तो क्या किया जाता है, उनको छोटे छोटे वार्ड में क्या कर दिया जाता है, इस तरह से छोटे छोटे वार्ड में क्या कर दिया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है। वार्ड काउंसलर गेट इलेक्टेड, और हर वार्ड में क्या कर दिया जाता है, एक काउंसलर को इलेक्ट कर दिया जाता है, एक काउंसलर को चुन लिया जाता है। समझो बात की क्या है, पूरा जो सिटी है वो क्या है, बहुत बड़ी है, वहाँ पे एक बड़ी चीज़ को संभालना मुश्किल हो जाता है ना। तो क्या किया जाता है, सिटी को छोटे-छोटे ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाता है जिन्हें वार्ड कहा जाता है, और इन वार्ड पर एक इलेक्ट कर दिया जाता है, एक मेंबर को चुन लिया जाता है जिसे काउंसलर कहते हैं। The complicated decision that affect the entire city are taken by the group of councillor. अब क्या करते हैं, ये जो काउंसलर हैं ये क्या करते हैं, मीटिंग करते हैं, अलग-अलग मीटिंग करते हैं, और पूरी मीटिंग के थ्रू जो ये डिसीजन लेते हैं वो पूरी एंटायर सिटी पर वो इफेक्ट करता है। मतलब ऐसा नहीं है कि मान लो यहाँ के मेंबर ने एक डिसीजन ले लिया तो वही चलेगा, नहीं, जो भी ये मिलकर डिसीजन लेंगे वो पूरी जितना भी सिटी है एंटायर पूरी सिटी पर, एंटायर सिटी पर क्या पड़ेगा, उसका इफेक्ट पड़ेगा। Who form committees to decide and debate issues. अब क्या करेंगे, ऐसा नहीं है कि भाई एक ने बोल दिया, यहाँ का वार्ड है उसने बोल दिया भाई ऐसा करेंगे, ऐसा नहीं होता। सबके सब लोग मिलेंगे, बात करेंगे, अब कुछ उससे सहमत होंगे, कुछ उससे सहमत नहीं होंगे, डिबेट होगी, तो फाइनली जो डिसीजन निकलेगा वो क्या होगा, वो इम्प्लीमेंट होगा और उस पर क्या किया जाएगा, पूरे सिटी में वो लागू कर दिया जाएगा। For example, if bus stand need to improve और a crowded market place need to have its garbage clean more regularly. अब देखो कुछ प्रॉब्लम्स दी गई है कि मान लो कहीं किसी वार्ड में क्या है, कोई बस स्टैंड है वो क्या है अच्छे से मेंटेन नहीं है, या क्या है उसको कुछ और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। इसके अलावा एक क्राउडेड एरिया है, मार्केट है, उसको और ज़्यादा क्लीनिंग की ज़रूरत है, रेगुलरली उसको क्लीन करवाने की ज़रूरत है, वहाँ पे गार्बेज है उसको क्लीन करवाने की ज़रूरत है। There is a nala and drain that cut throughout the city. अब मान लो कोई एक ड्रेनेज है, उस वो क्या है टूट गई है पाइप या कुछ हो गया, उसको ज़्यादा सही करवाना है, तो ये जो सारे काम है ये मिलकर किए जाएंगे। सब आपस में बैठकर बात करेंगे, जितने भी वार्ड मेंबर हैं या जितने भी काउंसलर हैं ये बैठकर बात करेंगे, उसके बाद इसका डिसीजन लेंगे।
ठीक है, that need cleaning etcetera. It is these communities for water, garbage collection, stress, uh, street light etcetera that decision on the work to be done. अब ये सारी जो कम्युनिटीज़ बनाई गई हैं ये क्या करेंगी बेटा, जितना जो सेशनल वर्क है ना, जैसे कि वाटर हो गया, गार्बेज कलेक्शन हो गया, स्ट्रीट लाइट होगी, इन सब पर मिलकर डिसीजन लेगी और फाइनल जो डिसीजन होगा उसको माना जाएगा। आगे देखते हैं क्या कहा गया है। When the problem are within a ward, the people who lived in the ward can contact their councillor. अब मान लो कि यहाँ पे हमने ये बनाया, ये क्या है, सिटी बनाई, और यहाँ पे एक वार्ड है, ठीक है, ये अलग अलग वार्ड है। यहाँ वार्ड के अंदर रहने वाले कुछ लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो ये अपनी प्रॉब्लम लेके कहाँ जाएंगे, काउंसलर के पास में। इस वार्ड का जो काउंसलर है उसके पास में जाएंगे। देखो, when the problem are within a ward then the people who live in the ward can contact the councillor. For example, if there are dangerous electrical wire hanging down, then the local council can help them to get the touch with the electric authorities. अब मान लो, जैसे कि एग्जांपल के लिए समझाया गया है कि मान लो कि जैसे घरों के पास से जो इलेक्ट्रिक वायर निकलती है बहुत बहुत मतलब हाई वोल्टेज की होती है, कई बार क्या होती है वो नीचे लटक रही होती हैं, तो अब उससे क्या देखो बहुत ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस है। तो क्या करेंगे, ये कॉमन किसी एक सदस्य की तो मतलब जो वहाँ पे रह रहा है किसी एक की तो प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन एक कॉमन प्रॉब्लम है, तो इसके लिए सारे जो लोग हैं वो कहाँ जाएंगे, काउंसलर के पास में जाएंगे कि ऐसे ऐसे तार है वो इस तरह से हैंगिंग हो रही है तो उसको किस तरह से किया जाए। तो जो ये काउंसलर है ये इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटीज़ के पास अपनी एप्लीकेशन लेकर भाई ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है वहाँ पर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करो, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। While the councillor committees and the councillor decide on issues, the commissioner and the administration staff implement this. अब देखो क्या कहा जा रहा है कि हमने देखा कि हर वो हर वार्ड में क्या है, काउंसलर है, ठीक है। अब ये काउंसलर और जो उनकी टीम है, कमिटीज़ है, वो क्या करती है, कुछ डिसीजन लेती है। जो पूरा सिटी है, एंटायर सिटी को अच्छे क्लीन या अच्छे उसके भलाई के लिए क्या लेते हैं, कुछ डिसीजन ले लिए। उन्होंने तो कह दिया कि ये काम करवाना है। अब ये काम करता कौन है, जो commissioner and the administration staff है, उन वो इस काम को इम्प्लीमेंट करते हैं। मतलब उन्होंने किसी भी चीज़ के लिए बोल दिया कि जैसे कि ये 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 चीज़ सही नहीं है, इसको सही करो, या ये सड़क टूट गई है, या जो भी कोई भी काम है उसको उसने बोल दिया भाई जो आ, ये काउंसलर है, काउंसलर की जो कमिटीज़ है उन्होंने बोल दिया, फाइनल डिसीजन लिया कि ये काम किया जाएगा, उन्होंने बोल दिया, लेकिन करेगा कौन उसको, आगे कमिश्नर जो एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ है वो इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। The commissioner and the administrative staff are appointed. इसके लिए क्या किए जाते हैं, जो कमिश्नर्स हैं और जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है वो क्या किए जाते हैं, गवर्नमेंट के थ्रू क्या किए जाते हैं, वो अपॉइंटेड किए जाते हैं। एंड काउंसलर आर इलेक्टेड, और जो काउंसलर होते हैं, जो अभी हम पढ़ रहे थे कि हर वार्ड में क्या होता है, काउंसलर होता है, उसका क्या होता है, वो इलेक्टेड होता है, उसको चुनावों के द्वारा जो इलेक्शंस होते हैं उसके द्वारा उसको इलेक्ट किया जाता है। जबकि जो कमिश्नर है और एडमिनिस्ट्रेशन जो बहुत बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर ये सब है, इनको क्या किया जाता है, इनका बहुत एग्जाम होता है और ये गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं।
All of the ward councillor meet and they make a budget. अब देखो क्या हुआ, हर वार्ड आया यहाँ पे, हर वार्ड के काउंसलर आया और वो क्या कर रहे हैं, अपनी अपनी प्रॉब्लम, अपने अपने वार्ड की प्रॉब्लम बताते हैं कि भाई ये वाली प्रॉब्लम है, कोई कहेगा भी सड़क बनवानी है, कोई कहेगा कि स्ट्रीट लाइट्स लगवानी है, अलग अलग प्रॉब्लम्स सब आपस में डिस्कस करेंगे और उसके अकॉर्डिंग एक बजट तैयार करेंगे। देखो क्या लिखा, all the ward councillor meet and they make a budget, the money is spend according to this. और उसके अकॉर्डिंग क्या की जाएगी, जो मनी है उसको स्पेंड किया जाएगा। The ward councillor try and ensure that the particular demand on their ward are the place before the entire counselling. अब वार्ड जो वार्ड काउंसलर होगा वो क्या करेगा, अपने वार्ड की जो मेन प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम है उसको वहाँ पे रखेगा। जब मीटिंग होगी तो उसको रखेगा भी मेरी वार्ड में ये बड़ी प्रॉब्लम है, मेरा इतना बजट, मुझे इतना मेरे खर्चा लगेगा, तो उसके अकॉर्डिंग सब अपनी अपनी प्रॉब्लम रखेंगे और वहाँ पे ये क्या होगा, डिसाइड होगा। तो एंटायर काउंसलिंग जो होगी लास्ट में जब देखा जाएगा तो वो सबके अकॉर्डिंग कि सबको पूरी तरह से हेल्प मिल सके, सबके लिए अच्छा हो। These decision are implement by the administrative staff. और ये जो डिसीजन लिए जाते हैं कि इस, इस तरह का काम होगा, कौन करता है इसको इम्प्लीमेंट, कौन करता है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ। ठीक है, तो इसी थी वर्कशीट। देखो यहाँ पे काम करवाया जा रहा है, ये देखो ये इस तरह से यहाँ पे सड़क बनवाई जा रही है, या यहाँ से लोडिंग का सम हो रहा है ना, तो इस तरह से काम करवाए जाते हैं। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। बहुत ही आसान क्वेश्चन आंसर है। The city is divide into several ward. तो क्या आ जाएगा फर्स्ट का आंसर, वार्ड में किस में डिवाइड कर दी जाती है, वार्ड्स में। ठीक है, question number two, in a municipal corporation the elected member are, जो इलेक्ट किए जाते हैं मेंबर को वो उन्हें क्या कहते हैं, काउंसलर। उन्हें क्या कहा जाता है, काउंसलर। तो हम लिख देंगे काउंसलर्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। Group of councillor deal with issues that affect, जो काउंसलर की ग्रुप है वो कुछ इश्यू, कुछ मतलब डिसीजन लेती है, वो किसको इफेक्ट करता है, एंटायर सिटी। तो थर्ड में क्या हो जाएगा बेटा, एंटायर सिटी। थर्ड में क्या हो जाएगा, entire city. Question number four देखिए, while the counselling make decision the administrative staff led by the commissioner implement this. देखो फोर्थ पे क्या कहा जा रहा है कि जो भी डिसीजन लिए जाते हैं उनको कौन, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ और कमिश्नर क्या करता है, इंप्लीमेंट करता है। तो आइए इनका आंसर आपको दिखाती हूँ, आप अच्छे से वहाँ से लिख लीजिएगा। तो देखिए आंसर नंबर वन बेटा यहाँ से हो जाएगा, आंसर नंबर वन हम देखते हैं, आंसर नंबर वन वर्ड हो जाएगा। ठीक है, आंसर नंबर टू देखते हैं, एंटायर सिटी किसको इफेक्ट करता है, सॉरी काउंसलर, आंसर नंबर टू हो जाएगा काउंसलर। ठीक है, थर्ड क्या हो जाएगा, देखो एंटायर सिटी, यहाँ पे हम देखते हैं अच्छे से एक बारी, ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर, ये हो जाएगा सेकंड का आंसर, यहाँ पे हो जाएगा थर्ड का आंसर एंटायर सिटी, और नंबर फोर्थ पे इम्प्लीमेंट। देखिए यहाँ पे यही देखो ये रहा फोर्थ का आंसर। ठीक है, अच्छे से स्पेलिंग आप मिस्टेक मत करिएगा, इसलिए मैंने यहाँ से आपको बता दिया है। तो ये हो जाएगा फोर्थ का आंसर। ठीक है, इम्प्लीमेंटेड, इम्प्लेटेड। ठीक है, तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.